शाम की छोटी मोटी भूख के लिए ये वाले नमक पारे बनाइएगा। ये एकदम ही परतदार नमक पारे हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, क्रंची है, अंदर से उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट है। अगर आपने एक बार बनाकर इसको खा लिया ना तो बस आपको मज़ा ही आ जाएगा, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी है। मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ, ये देखिए, ये बहुत ही क्रंची है और अंदर से उतनी ही सॉफ्ट है, बिल्कुल मक्खन की तरह ये टूट जा रही है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुई है। अब से आप शाम की चाय के साथ नमकीन बिस्किट बिल्कुल भी नहीं लेंगे, आप इसी मटरी को बना कर रखेंगे, इतनी ज़्यादा अच्छी लगती है ये। तो स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का मेरे किचन में। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मेथी लिया है, ये मतलब एक से डेढ़ कप के आसपास होगा। मैंने इसको अच्छे से धो लिया था, उसके बाद दो तीन घंटों के लिए मैंने इसको रख दिया ताकि इसका पानी बिल्कुल अच्छे से निकल जाए, सूख जाए। देखिए एक एक पत्ती बिल्कुल सूख गई है। इस तरह से ना मटरी अच्छे बनते हैं, पानी होगा तो फिर वो अच्छे नहीं बनते हैं। तो अब मैं इसको क्या करती हूँ ना, बारीक बारीक काट लेती हूँ। आप चाहें तो ये नमक पारे ना बिना मेथी के भी बना सकते हैं, वैसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर फ्लेवर के लिए मेथी ऐड कर रही हूँ। तो देखिए बारीक बारीक इसको हमने काट लिया। अब क्या करना है, एक पैन में मैंने एक चम्मच घी डाला है और मेथी को डाल देना है। तो यहाँ पर तीन से चार मिनट तक मेथी को हमें भूनना है। मतलब ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ये भुन गई है। इससे क्या होगा ना कि इसका जो कड़वापन होता है मेथी का वो थोड़ा सा कम हो जाता है और लंबे टाइम तक स्टोर करके नमक पारे को रख सकते हैं। तो इस कटोरी से डेढ़ कटोरी मैंने गेहूँ का आटा लिया है, आधी कटोरी सूजी और दो बड़े चम्मच बेसन डाल रही हूँ। अब भुनी हुई मेथी को डाल देना है। तो बेसन आप इसमें ज़रूर से ऐड कीजिएगा, कलर काफ़ी अच्छा आता है। अजवाइन डालेंगे तो अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालना है, रगड़ करके, और नमक डाल देना है, फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च, चाहे तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। और दो चम्मच यहाँ पर मैं देसी घी डाल रही हूँ। तो घी डालने से ना नमक पारे बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनकर तैयार होते हैं, बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं, तो इसको ज़रूर से डालिएगा। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक सख्त डो हमें तैयार कर लेना है और इसके बाद इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए आट मतलब आटे को रख देंगे ढक करके। और यहाँ पर मैंने दो चम्मच सूखा आटा लिया है, इसमें दो चम्मच ही घी ऐड किया है। एक हम स्लरी तैयार करेंगे जिसको साटा बोलते हैं। तो देखिए पंद्रह मिनट बाद मैं फिर आटा चेक कर रही हूँ तो आटा बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हमने क्या किया ना, हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा करके एक बार आटे को सॉफ्ट कर लिया है। तो अब हम चलते हैं बनाने के लिए। तो मैंने इसको ना बड़े बड़े तीन टुकड़ों में बांट दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बड़ा सा यहाँ पर लोई लेंगे और इसको रोल करना स्टार्ट करेंगे। तो क्या करना है ना, थोड़ा थोड़ा आटा इस इस पर स्प्रिंकल करना है और इसको बड़ा सा रोल कर लेना है। चकला का साइज़ छोटा था तो मैंने इसको स्लैब पर ही बड़ा सा रोल कर लिया है और अब ये जो हमने स्लरी बनाई है ना, इसको फैला देंगे। तो हाथों से इसको अच्छे से हमें फैला देना है चारों तरफ। अब क्या करना है, इस पर सूखा आटा स्प्रिंकल करना है और इसको फोल्ड करना है। तो देखिए इसको कैसे फोल्ड करना है ताकि परतदार नमक पारे बनकर तैयार हों। तो इस तरीके से इसको हमें फोल्ड कर लेना है और अब हम क्या करेंगे ना, एक बार फिर से इस पर सूखा आटा स्प्रिंकल करेंगे।
ये देखिए इस तरीके से, और फिर से हम इसको रोल करना स्टार्ट करेंगे। तो हम इसको ना अगर लंबे में रोल करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि हम जो आ, मतलब शेप काट रहे हैं ना वो ऐसे लंबा लंबा काटने में ज़्यादा इजी रहता है। तो देखिए एक बार इसको हम रोल कर देंगे ऐसे लंबा, फिर से ये स्लरी लगाएँगे और हाथों से इसको अच्छे से फिर से फैला देंगे। और अब क्या करना है ना कि सूखा आटा इस पर स्प्रिंकल करना है और दो साइड से इसको सिर्फ फोल्ड करना है। पहले हमने चारों साइड से फोल्ड किया था, अब की दो साइड से ही फोल्ड करेंगे। इस तरीके से देखिए फोल्ड कर लेना है। तो अब मैं क्या कर रही हूँ ना, इसको हल्के हाथों से बिल्कुल रोल कर रही हूँ, क्योंकि मुझे ना बहुत ज़्यादा खुले हुए परतदार नहीं पसंद है, तो इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको रोल कर दे रही हूँ ताकि ये चिपक जाए और थोड़ा सा लंबा भी हो जाएगा, इससे मतलब बड़े हो जाएँगे। तो अब क्या करना है, हमें इसको काट लेना है। तो मैं यहाँ पर लगभग देखिए मतलब आधा आधा इंच के आसपास मोटाई में इसको काट रही हूँ। इस तरीके से आप कोई भी चाकू लेकर इसको काट लीजिए। तो इसी तरीके से सारे हमने बना लिए हैं। अब क्या करना है, मैं तेल डाल रही हूँ, तो तेल को हमें अच्छा गर्म रखना है। तो यहाँ पर देखिए अब हमें ये सारे नमक पारे को ऐड कर देना है। तो थोड़ा-थोड़ा करके मैं छान रही हूँ बैचेस में, तीन चार बैच में मैंने इसको छान लिया है। तो हमें इसे क्या करना है ना, लो टू मीडियम फ्लेम पर छानना है, तभी इसका कलर अच्छा आएगा। पहले हमको तेल अच्छा गर्म करना है, फिर लो कर देना है। लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करने से ना नमक पारे के अंदर तक की जो परतें हैं वो सारी परतें बिल्कुल अच्छे से पक जाती हैं। पहले हाई रखेंगे तो जब मटरी को फ्राई करेंगे ना तो परतें अपने आप खुल जाएँगी, उसके बाद से ये पक जाएँगी लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो देखिए एक अच्छा सा कलर आ गया है। तो यहाँ पर अब हम नमक पारे को निकाल लेते हैं, क्योंकि नमक पारे इसी कलर के ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो इसी तरीके से हमने क्या किया, तीन चार बैच में सबको ही फ्राई कर लिया है। एक बैच को फ्राई करने में आपको पाँच से छः मिनट तक का टाइम लग जाता है। तो यहाँ तो इसी तरीके से हमने सारे नमक पारे को फ्राई कर लिया है। आप यहाँ पर आवाज़ सुन सकते हैं कितनी ज़्यादा क्रिस्पी नमक पारे बनकर तैयार हुए हैं। और सबसे बड़ी बात है कि ये आटे से बने हैं, लेकिन आप खाकर इसको बिल्कुल भी नहीं बता पाएंगे कि आटे से बने, इतने ज़्यादा सॉफ्ट हैं और ऊपर से क्रिस्पी हैं। आप चाहे तो इसको बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ नए ब्लॉग में। Bye bye.